अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करूंगी baby frock बनाने का बहुत ही आसान तरीका। इसको बनाने के लिए मैंने बहुत ही सॉफ्ट कॉटन फैब्रिक लिया है। ये रूबिया वाइल कपड़ा है। इसको मैंने 4 फोल्ड करके रख लिया है इस तरह से, 4 तह है इसकी। और ये जो कपड़ा है ये टोटल आधा मीटर लिया है मैंने। ये 1 से 2 साल की बच्ची के लिए फ़्रॉक बनेगी। और यहाँ पर देखिए इसकी जो चौड़ाई है ये 13 इंच तक आ रही है। ये यानी ये 4 फोल्ड कपड़ा है। और यहाँ से अगर आपको बड़ा कपड़ा लेंगी तो इसकी चौड़ाई आप 15 तक या 18-20 तक भी कर सकती हैं, जैसे बच्चे के हिसाब से ले सकते हैं। अब जो ये फोल्डेड जिस तरह पार्ट है यहाँ से हमें मेज़रमेंट टेप को रख लेना है ऊपर की तरफ। अब यहाँ पे 2 इंच पे मार्क कर लेना है और इसके नीचे की तरफ भी इस तरह से मेज़रमेंट टेप रखें और 2 इंच की एक लाइन बना लें, यानी 2-2 इंच का एक बॉक्स बना लेना है इस तरह से। अब इसका जो कॉर्नर है यहाँ पे गोलाई दे देना है इसे। अब देखिए यहाँ से फिर से हम 2 इंच का गैप दे देंगे और फिर 2 इंच का बॉक्स बनाएंगे। तो 2 इंच पे यहाँ पे फिर मार्क कर लें ऐसे और फिर 2-2 इंच का एक बॉक्स बना लेंगे यहाँ से। अब इसके बाद जो इसका कॉर्नर है इसमें भी गोलाई दे देना है दोनों साइड में ऐसे करके। तो ये स्लीव्स के लिए रहेगा और ये गले के लिए रहेगा। तो अब ये मेज़रमेंट टेप रखेंगे यहाँ पर 13 इंच इसकी लेंथ है, उतने ही लेते हुए इस तरह से मार्क करते हुए गोलाई दे देंगे इसमें। यहाँ से यहाँ तक पूरा कर लेंगे ऐसे ही। अब इन पॉइंट्स को मिला लेना है ऐसे, इस तरह से इसको राउंड शेप में कर लेंगे। ये अम्ब्रेला कट बन जाएगा इस तरह से। अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे इसकी मार्किंग है इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर दी है। तो ये हो गया है। अब देखिए इसको ओपन करेंगे तो इसको जब ओपन करेंगे तो ऐसा लुक रहेगा इसका। इसके बॉटम को तो फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे, लेकिन इसके गले को स्टिच करने का 2 तरीका है। पहले तो मैंने ये 1.5 इंच चौड़ी पट्टी ली है और इसको मैंने और एक पट्टी कट कर ली है और ज्वाइन कर ली है। 1.5 इंच चौड़ी है। तो इसको यहाँ से ऐसे रख के स्टिच कर लेंगे इस तरह से और फिर इसको पलट के वापस तुरपाई कर लेंगे, या तो इसकी सिलाई भी कर सकते हैं पलट कर। इस तरह से एक तरीका है इसको लगा लेने का। और इसके आर्म होल पे भी इसी तरह से लगा लेंगे और इसके ऊपर से इस तरह की लेस को ज्वाइन कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए इस तरह की मैंने लेस ली है, काफ़ी सॉफ्ट है ये। तो मैं इसके बॉर्डर में स्टिच कर लूँगी। पहले एक बार इसको हल्का सा फोल्ड करके स्टिच कर लेना है बॉर्डर, उसके ऊपर ज्वाइन कर देना है लेस को। तो यहाँ पर मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। जैसे कि ये थोड़ा सॉफ्ट कपड़ा है तो इसको हम इस पर तुरपन भी बना सकते हैं इस तरह से। देखिए यहाँ पे कपड़े को हल्का सा फोल्ड कर लेंगे अंगूठे की हेल्प से और फिर इस पर इस तरह से सुई धागे की हेल्प से तुरपाई कर देंगे। तो ये बहुत अच्छी सी जैसे पीको जैसा हो जाता है। इस तरह से ये फोल्ड हो जाएगा। एक हाथ से बस इसको फोल्ड करती जाएं अंगूठे से हल्के से और फिर दूसरे हाथ से स्टिच कर लेना है।
देखिए इस तरह से ये फोल्ड हो जाती है और बहुत ही अच्छा लुक आता है इसे, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये बनता है। इस तरह से बस आपकी तुरपाई जो है वो फाइन होनी चाहिए। सिंगल धागा इसमें यूज़ करना है और सेम कलर का धागा यूज़ करना है। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने कंप्लीट कर लिया है। इसी तरह से इसके आर्म होल को भी बना लेंगे और इसके बाद इसके ऊपर इस लेस को ऐसे करके स्टिच कर देंगे। हाथ से भी इसको स्टिच कर सकती हैं, मशीन के हेल्प से भी लगा सकती हैं। और जैसे मैंने गले पे तुरपाई करके इसको बना लिया है, इसी तरह इसका आर्म होल जो है दोनों इसको भी कर लेंगे और इस पर इस तरह से लेस को ज्वाइन कर लेंगे। और इसका जो बॉटम है इसमें जो मैंने लेस आपको बताई थी इसको यहाँ पे इस तरह से रख के स्टिच कर लेना है। पहले एक बार बॉटम को आपको सिलाई कर लेनी है पतली सी, फिर इसके ऊपर इस तरह से लेस को रख के स्टिच कर देंगे। तो इसी तरह से ये baby frock बहुत ही आसानी से बन जाती है। 10 से 15 मिनट में ये बनकर रेडी हो जाती है और ये पहनने में भी बहुत ब्यूटीफुल और स्मार्ट लगती है। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने बेबी के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। अगर आप लोग फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए। तो मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में फिर से किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए रखें अपना खूब सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़ एंड बाय।